Hello friend, welcome to my YouTube channel exquisite notes. आज का वीडियो है, ये है जस्टिस न्याय के बारे में है। न्याय अंग्रेजी भाषा के जस्टिस शब्द का हिंदी रूपांतरण है, जिसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के जस्टिसिया से हुई है, जिसका अर्थ है जोड़ने का कार्य। इस आधार पर न्याय का अभिप्राय उस व्यवस्था से है जो व्यक्तियों, समुदायों, समूह को एक सूत्र में बांधती है। तो न्याय आ, क्या हो गया, अंग्रेजी भाषा का हिंदी रूपांतरण है, जिसकी उत्पत्ति किससे हुई है, जस्टिसिया शब्द से हुई है लैटिन भाषा के, जिसका अर्थ होता है जोड़ने का काम। इस आधार पर न्याय का अभिप्राय उस व्यवस्था से है जिसमें क्या होती है, जो व्यक्तियों समूह, जो व्यक्तियों समुदायों समूहों को एक सूत्र में बांटती है। कुछ डेफिनेशन है न्याय की। फर्स्ट हो गया सी ई मैरियम के की डेफिनेशन है, न्याय उन मान्यताओं तथा प्रक्रियाओं का योग है जिसके माध्यम से प्रत्येक व्यक्ति को वे सभी अधिकार और सुविधाएँ प्राप्त होती हैं जिन्हें समाज उचित मानता है। दूसरा हो गया काहन, काहन के अनुसार न्याय का अर्थ संपूर्ण गुण तथा नैतिक आचरण के स्वीकृत ढांचे के अनुकूल आचरण से है। तीसरी परिभाषा बेन एन पीटरसन ने दी है, न्याय का अर्थ यह है जब तक भेदभाव किए जाने का कोई उचित कारण न हो तब तक सभी व्यक्तियों के समान व्यवहार, सभी व्यक्तियों के साथ समान व्यवहार किया जाए। कुछ ये न्याय की संबंधी धारणाएँ हैं प्लेटो और अरस्तु की न्याय संबंधी धारणाएँ। प्लेटो ने अपने ग्रंथ रिपब्लिक में न्याय की परिभाषा दी है कि न्याय यह है कि प्रत्येक मनुष्य उन कार्यों को पूरा पूरा करे जिनकी सामाजिक प्रयोजनों प्रयोजनों के अनुसार उनमें आशा की जाती है। न्याय का अर्थ यह है कि न इन इनसे कम न अधिक। प्लेटो इसलिए प्लेटो ने एक व्यक्ति एक कार्य अर्थात कार्यगत विशेषीकरण के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। प्लेटो के अनुसार जब समाज समाज विभिन्न जब तक समाज के विभिन्न वर्गों उत्पादन श्रमिक वर्ग, उत्पादन वर्ग, श्रमिक वर्ग या सैनिक वर्ग और व शासक वर्ग के बीच पूर्ण संतुलन स्थापित हो जाता है तब तक समाज में तब समाज में न्याय की स्थापना होती है। तो जो प्लेटो का ये कहना था कि प्लेटो के अनुसार ही था कि न्याय उस व्यवस्था को कहेंगे जिसमें क्या होगा, प्रत्येक व्यक्ति अपने कार्य का कार्य का संपादन करेगा, कार्य को करेगा। इसलिए उसका प्लेटो का जो न्याय का सिद्धांत है वो कार्य कार्यगत विशेषीकरण था। मतलब प्रत्येक व्यक्ति को यह अपना कार्य कार्य करना चाहिए। एक व्यक्ति एक कार्य का, का था। उन, उनका अनुसार ये था कि प्लेटो के अनुसार कि समाज के विभिन्न वर्ग जैसे उत्पादन और श्रमिक वर्ग को श्रमिक वर्ग को उत्पादन या उत्पादन या कृषि कार्य या जो उसके लायक कार्य हो वो करना चाहिए। सैनिक वर्ग को देश के रक्षा और शासक वर्ग को या दार्शनिक वर्ग को क्या करना चाहिए, शासन का कार्य करना चाहिए। तो उन इनके बीच संतुलन स्थापित हो जाता है तब समाज में न्याय इसकी स्थापना। इसका जो प्लेटो का जो न्याय का सिद्धांत था वो है कार्यगत विशेषीकरण पर, विशेषीकरण से था। अरस्तु, दूसरा हो गया, अरस्तु ने सामाजिक संबंधों के संबंध में न्याय को बुराई का नैतिक स्तर माना है। अरस्तु के अनुसार न्याय समानता के नियमों में, नियमों के परिपालन में निहित है। और अरस्तु का अनुसार था कि न्याय क्या है, समानता के नियमों के परिपालन में निहित है। प्लेटो व अरस्तु से पहले यूनान में न्याय के तीन प्रमुख सिद्धांत थे। फर्स्ट हो गया परंपरावादी सिद्धांत। इस मत का प्रतिपादन प्रतिपादक प्रतिपादन किया था कैफालस ने किया था। उनके अनुसार यह था कि सत्य बोलना व ऋण चुकाना ही न्याय है। परंपरावादी सिद्धांत के अनुसार मित्र के प्रति श्रेष्ठ और शत्रु के प्रति घृणित व्यवहार करना ही न्याय है। जो सेफालस बोलते हैं इनको या कैफालस ने ये कहा था कि परंपरावादी सिद्धांत में कि सत्य बोलना व ऋण चुकाना ही न्याय है। परंपरावादी सिद्धांत के अनुसार क्या था कि मित्र के प्रति श्रेष्ठ और शत्रु के प्रति घृणित व्यवहार करना ही न्याय है। दूसरा था थ्रेसीमेकस के सिद्धांत था। इस विचारधारा के अनुसार जिसका प्रतिपादन थ्रेसीमेकस ने किया था, जिसकी लाठी उसकी भैंस ही न्याय का आधार है। इसके अनुसार जो शक्तिशाली है उसके द्वारा निर्मित नियम और कानून न्याय संगत है। तो थ्रेसीमेकस ने कहा था कि माइट इज़ राइट वाली डेफिनेशन दी थी। तो उनके अनुसार ये था कि उसके अनुसार जो शक्तिशाली है उसी के द्वारा निर्मित जो नियम और कानून है वही न्याय संगत है। तीसरा है ग्लाउकन ग्लाकन का सिद्धांत। इस विचारधारा के अनुसार दुर्बलों के लिए समझौता द्वारा न्याय स्थापित किया जाना चाहिए। ग्लाकन न्याय दुर्बलों की आवश्यकता के रूप में स्वीकार किया था। तो ये दुर्बलों की आवश्यकता के लिए इन्होंने न्याय स्वीकृत किया था। परंपरावादी ने कहा था कि परंपरावादी सिद्धांत इन्होंने कहा था कि मित्र के प्रति श्रेष्ठ और शत्रु के प्रति घृणित व्यवहार करना ही न्याय है। थ्रेसीमेकस ने कहा था कि माइट इज़ राइट, जिसकी लाठी उसके मतलब पावरफुल लोगों का ही जो पावरफुल लोगों या शक्तिशाली लोगों का हित ही क्या है, न्याय है। तो जो ये ग्लाउकन था उन्होंने कहा कि न्याय क्या है, दुर्बलों की आवश्यकता की आवश्यकता है। न्याय के कुछ आधारभूत तत्व हैं। फर्स्ट, न्याय के आधारभूत तत्व निम्नलिखित हैं। फर्स्ट, सत्य। सत्य न्याय का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व है। सत्य तथा न्याय का घनिष्ठ संबंध होता है। न्याय सत्य में दृष्टिगोचर होता है। झूठ से न्याय का कोई संबंध नहीं होता है। न्याय उचित प्रशासन के लिए तथ्यों की सत्यता आवश्यक आवश्यक होती है। सत्य न्याय का फर्स्ट आधारभूत तत्व हो गया ये सत्य। सत्य क्या हो, सत्य न्याय का क्या कोई महत्वपूर्ण तत्व है। सत्य तथा न्याय का घनिष्ठ क्या होता है, संबंध होता है। न्याय सत्य में दृष्टिगोचर होता है। झूठ से न्याय का कोई संबंध नहीं होता है। न्याय उचित प्रशासन के लिए तथ्यों की सत्यता आवश्यक होती है। दूसरा हो गया न्याय का दूसरा महत्वपूर्ण तत्व है यह है मूल्यों के आधारभूत क्रम की सामान्य सामान्यता। विभिन्न मामलों के संबंध में विचार करते समय न्याय एक ही धारणा को लागू किया जाना चाहिए, मतलब न्याय की एक ही धारणा को लागू करना चाहिए। कानून की दृष्टि से समानता, इसका अर्थ यह हो गया कानून किसी व्यक्ति के साथ जाति, धर्म, वंश, लिंग आदि के आधार पर भेदभाव न करे। प्रत्येक व्यक्ति को व्यक्तित्व प्रत्येक व्यक्ति को व्यक्तित्व के लिए समान अवसर व सुविधाएँ प्राप्त होनी चाहिए।
चौथा हो गया स्वतंत्रता। व्यक्ति की स्वतंत्रता केवल सामाजिक हित में ही प्रतिबंध लगाने चाहिए, अन्यथा नहीं। स्वतंत्रता। पाँच हो गया प्रकृति की अनिवार्यता के प्रति समान। कोई भी व्यक्ति अपनी क्षमता एवं सामर्थ्य के अनुसार ही कार्य कर सकता है अथवा किसी भी व्यक्ति को उसकी क्षमता के बाहर कार्य करने के लिए विवश नहीं किया जाना चाहिए। तो ये न्याय के तत्व हो गए पाँच। अब हो गए न्याय के विभिन्न सिद्धांत। फर्स्ट हो गया प्रतिकारात्मक मतलब रिट्रीब्यूटिव रिट्रीब्यूटिव थ्योरी। यह न्याय का सबसे पुराना सिद्धांत है। यह बदले की भावना पर आधारित है। इस सिद्धांत का आधार है जैसा का तैसा, टिट फॉर टैट, आंख के बदले आंख। मतलब ये जो प्रतिकारात्मक सिद्धांत है ये क्या था कि सबसे पुराना सिद्धांत है। अगर कोई व्यक्ति इसमें क्या था कि बदले की भावना पर आधारित था ये सिद्धांत, तो इसमें आधार था जैसा का तैसा या आंख के बदले आंख। दूसरा हो गया निवारक सिद्धांत, प्रिवेंटिव थ्योरी। ये हो गया। इस सिद्धांत के समर्थकों के अनुसार क्या था, न्याय का उद्देश्य अपराधों को रोकना अथवा दंड ऐसा दिया जाना दिया जाए जिससे दूसरे को सबक मिले, इसलिए प्राचीन काल में सार्वजनिक रूप से कठोर दंड दिया जाता था। तो, तो निवारक सिद्धांत में हो गया कि दंड ऐसा दिया जाना चाहिए कि जिससे अपराध रुक सके, अपराधों को रोकना ही इस सिद्धांत का प्रिवेंटिव जो था आ, ये उद्देश्य था। अब हो गया सुधारात्मक न्याय सिद्धांत, रिफॉर्मेटिव थ्योरी। इस सिद्धांत के अनुसार न्याय या दंड का उद्देश्य अपराधी को सुधारना है। अपराधी जन्म से नहीं होता है, अपराध को एक मानसिक रोग समझना चाहिए, अपराधी के साथ रोगी जैसा व्यवहार किया जाना चाहिए। तो ये हो गए न्याय के तीन सिद्धांतों के, प्रतिकारात्मक, निवारक और सुधारात्मक। प्रतिकारात्मक हो गया जैसा आंख के बदले एक, जैसा का तैसा। निवारक मतलब अपराधी को दंड से रोकना, सुधारात्मक मतलब अपराधी को सुधारना। तो ये प्रेजेंट टाइम में ये है सुधारात्मक सिद्धांत। देन हो गया न्याय के विभिन्न पहलू, न्याय के ये एस्पेक्ट हो गए। फर्स्ट हो गया कानूनी न्याय। न्याय और कानून के संबंध बताते हुए ऑगस्टाइन कहता है कि यदि न्याय को पृथक कर दिया जाए तो राज्य एक लुटेरे की संपत्ति के अतिरिक्त और कुछ नहीं है। इस प्रकार राज्य की सत्ता का आधार ही न्याय है और कानूनी न्याय का अर्थ है कानून की दृष्टि में सब नागरिक समान हो तथा सभी नागरिकों को कानून का संरक्षण प्राप्त होना चाहिए। तो कानूनी न्याय में हो गया कि न्याय और कानून का संबंध में संबंध बताते हुए ऑगस्टाइन का कहना है न्याय को पृथक कर दिया जाए तो क्या हो गया, राज्य एक लुटेरे की संपत्ति के अतिरिक्त न्याय को कानून से पृथक कर दिया जाए तो क्या हो गया, ये राज्य एक लुटेरे की संपत्ति के अतिरिक्त कुछ नहीं है। इस प्रकार राज्य का की सत्ता का आधार ही न्याय है। जो राज्य की सत्ता का आधार क्या है, न्याय है। कानूनी न्याय का अर्थ है कि कानून की दृष्टि में सब नागरिक क्या है, समान हो तथा सभी नागरिकों को कानून का संरक्षण प्राप्त होना चाहिए। दूसरा हो गया राजनीतिक न्याय।
देश के राजनीतिक जीवन में भाग लेने के लिए स्वतंत्र और न्यायपूर्ण अवसर मिले। इसके लिए नागरिकों को सार्वजनिक वयस्क सार्वजनिक वयस्क मताधिकार प्रा, प्राप्त होना चाहिए, जिससे वे अपने प्रतिनिधियों का इच्छानुसार निर्वाचन कर सके। राजनीतिक न्याय के अंतर्गत ही नागरिकों को जाति, धर्म एवं वंश के वंश आदि के भेदभाव के बिना सार्वजनिक पद प्राप्त होने चाहिए। तो राजनीतिक न्याय में ये है कि एक तो आपको वयस्क मताधिकार प्राप्त होना चाहिए, दूसरा हो गया प्रतिनिधि को इच्छा जो नागरिकों को उनके जाति या धर्म, वंश या किसी आधार पर भेदभाव के बिना क्या हो गया सार्वजनिक पद प्राप्त होना चाहिए। तीसरा हो गया सामाजिक न्याय। व्यक्ति और व्यक्ति के मध्य सामाजिक स्थिति के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। समाज में प्रत्येक व्यक्ति को अपना जीवन बिताने के लिए उचित परिस्थितियाँ उपलब्ध होनी चाहिए। इस दृष्टि से समाज की राजनीतिक सत्ता का दायित्व है कि वो अपने वैधानिक एवं प्रशासनिक कार्यक्रमों का इस प्रकार संचालन करे कि वो एक समतापूर्वक समाज की स्थापना हो सके, जिसमें सभी व्यक्ति को अपने अपने विकास के लिए उचित अवसर मिल सके। तो सामाजिक न्याय में है कि ऐसे राजनीतिक माहौल तैयार किया जाना चाहिए जिसमें क्या होगी प्रत्येक व्यक्ति को अप, अपना विकास करने का पूरा अवसर मिल सके। आर्थिक न्याय हो गया, अब चौथा हो गया आर्थिक न्याय। इसमें ये हो गया आर्थिक न्याय आर्थिक शोषण के उन्मूलन पर आधारित है। सभी लोगों की प्राथमिक आवश्यकताओं की पूर्ति और राष्ट्रीय आय का लाभ अधिकांश लोगों को मिले। आर्थिक समानता अधिक से अधिक स्थापित की जाए। आर्थिक न्याय के अंतर्गत उत्पादन व वितरण को सामाजिक हित की दृष्टि से देखा जाना चाहिए। आर्थिक न्याय में होना चाहिए कि जो आर्थिक शोषण है उसका उन्मूलन किया जाए। आर्थिक न्याय का एक ही मतलब हो गया समानता पर आधारित होना चाहिए। समाज न कि कोई ज़्यादा अमीर या कोई ज़्यादा गरीब नहीं होना चाहिए। तो आर्थिक न्याय हो गया। तो ये हो गया न्याय के जो विभिन्न जो विभिन्न पहलू हैं उसके बारे में ये हो गया कानूनी न्याय, दूसरा राजनीतिक न्याय, तीसरी सामाजिक न्याय और चौथा हो गया ये आर्थिक न्याय। अब हो गया स्वतंत्रता और न्याय में क्या क्या स्वतंत्रता और न्याय में के बीच संबंध। न्याय ही स्वतंत्रता का लक्ष्य है। न्याय की यह मांग है कि प्रत्येक व्यक्ति उसके व्यक्तित्व के लिए उचित के लिए उचित अवसर मिले। इसके लिए व्यक्ति को विचार प्रकट करने तथा करने, सभा सम्मेलन करने, संघ समुदाय बनाने, कोई भी व्यवसाय आदि की स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। तो न्याय का न्याय ही स्वतंत्रता का क्या है लक्ष्य है। न्याय की ये मांग है कि प्रत्येक व्यक्ति को उसके व्यक्तित्व के लिए उचित अवसर मिले। व्यक्ति को विचार मतलब फ्रीडम ऑफ स्पीच या एक्सप्रेशन, सम्मेलन और संघ समुदाय या कोई व्यवसाय करने का क्या स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। सामाजिक हित में क्या हो गया इन स्वतंत्रताओं को सीमित भी की जा सकती है। राष्ट्र की एकता एवं अखंडता के लिए युद्धकालीन स्थिति में इन स्वतंत्रताओं पर क्या प्रतिबंध लगाया जा सकता है। फिर भी व्यक्ति को तब तक दंडित नहीं किया जाना चाहिए जब तक कि उसके आ, किसी कानून का उल्लंघन न किया हो। तो सामाजिक हित में हम क्या कर सकते हैं कि कुछ आ, आ, इन सामाजिक हित में स्वतंत्रता पर कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है, मगर वो भी खासकर राष्ट्र की एकता अखंडता के लिए युद्धकालीन स्थिति में। पर फिर भी व्यक्ति को तब तक दंडित नहीं किया जाना चाहिए जब तक उसने किसी कानून का उल्लंघन नहीं किया हो। राजनीतिक स्वतंत्रता के साथ व्यक्ति को आर्थिक स्वतंत्रता भी मिलनी चाहिए, तभी न्याय की अवधारणा पूरी समझी जाएगी। वोट देने, सार्वजनिक पद प्राप्त करने आदि की स्वतंत्रताएँ तभी सार्थक हो सकती है जब व्यक्ति की आर्थिक चिंताओं से क्या हो, मुक्त हो। अब हो गया समा, समानता और न्याय में संबंध। न्याय की अवधारणा का समानता के सिद्धांत पर गहरा संबंध है। समानता का अभिप्राय है कि सभी नागरिकों को विकास के समान अवसर प्राप्त हों। राज्य अपने सभी नागरिकों को शिक्षा, स्वास्थ्य, चिकित्सा आदि के क्षेत्र में समान सुविधाएँ प्राप्त करे। सभी नागरिकों को कानून के समक्ष समा, समान समझा जाए। समानता की इन्हीं धारणाओं का न्याय समर्थन करता है। न्याय न्यायपूर्ण समाज वही है जहाँ असमानताएँ न हो। दुर्बल लोगों को उनकी उन्नति व समुचित विकास के लिए कुछ विशेष सुविधाएँ दी जा सकती हैं। न्याय की जो अवधारणा है समानता के सिद्धांत पर गहरा संबंध है। समानता का अभिप्राय है सभी व्यक्तियों को क्या होना चाहिए, विकास के समान अवसर प्राप्त हों। राज्य अपने सभी नागरिकों को शिक्षा, स्वास्थ्य, चिकित्सा आदि के क्षेत्र में समान सुविधाएँ प्राप्त करे। हैं। सभी नागरिकों को कानून के समक्ष इक्वल समझा जाना चाहिए और समाज की समानता की निर्धारणों पर न्याय का समर्थन करता है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो हो गया न्याय के अर्थ, परिभाषा, न्याय के संबंधी जो प्लेटो और अरस्तु की धारणाएँ हैं, न्याय के जो आधारभूत तत्व, न्याय के सिद्धांत, न्याय के विभिन्न पहलू और स्वतंत्रता समानता में का न्याय से संबंध, उसके बारे में की video. Thanks for watching this video. If you like this video please subscribe my channel and like, share and comment on this video.